तो दोस्तों indus tower ने अपने क्वार्टर थ्री के नंबर को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या है क्वार्टर थ्री के नंबर्स के अंदर और मार्केट का जो एक्सपेक्टेशन है कंपनी को लेकर उसके साथ कंपेयर करके देखते हैं कि कंपनी के जो नंबर है क्या मार्केट के एक्सपेक्टेशन को बीट कर पाया कि नहीं कर पाया। तो डाटा मिलियंस में दिया गया, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके समझाता हूँ कैसे क्या हुआ है। पिछले क्वार्टर में कंपनी ने सात हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था ऑपरेशन के थ्रू। पिछले साल छः हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ के आसपास, जबकि अभी देखें तो बढ़ के सात हज़ार एक सौ निन्यानवे करोड़ के आसपास कंपनी का रेवेन्यू आपको जाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो साल दर साल बात करें तो साल दर साल अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं सात परसेंट के आसपास की तेजी है कंपनी के रेवेन्यू के अंदर। वहीं अगर क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर कंपनी के रेवेन्यू के अंदर एक हल्की सी तेजी है, अप्रोक्सीमेटली आधे परसेंट के आसपास की तेजी है। तो उसको तेजी भी नहीं बोलेंगे, तो ऑलमोस्ट बोलेंगे क्वार्टर क्वार्टर कंपनी का जो रेवेन्यू है वो आपको फ्लैट देखने को मिला, लेकिन साल दर साल सात परसेंट की अच्छी खासी तेजी भी देखने को मिली। मैं आपको बता दूँ कंपनी ने इस क्वार्टर में क्या अपने जो रेवेन्यू शो किए सात हज़ार एक सौ निन्यानवे करोड़, जबकि मार्केट की उम्मीद थी कंपनी के रेवेन्यू को लेकर सात हज़ार एक सौ बासठ करोड़ के आसपास। तो आप कह सकते हैं कि मार्केट की जो उम्मीद थी कंपनी के रेवेन्यू को लेकर उसके आसपास ही कंपनी का जो रेवेन्यू है वो आपको आता हुआ देखने को मिला, जो कि एक अच्छी बात है। चलिए कंपनी के खर्चे क्या है वो दे। पिछले क्वार्टर में कंपनी ने तीन हज़ार छः सौ छिहत्तर करोड़ खर्च किए थे, पिछले साल पाँच हज़ार पाँच सौ उनासी करोड़, जबकि अभी देखें तो कंपनी खर्चे तीन हज़ार पाँच सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास आपको देखने को मिले। तो कंपनी के खर्चे देखें तो कंपनी के खर्चे इस क्वार्टर में बहुत हद तक कंपनी ने कंट्रोल किए, जो कि एक अच्छी बात है। चलिए कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या निकल के आता है वो देख लेते हैं। पिछले क्वार्टर की बात करें तो पिछले क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं बारह सौ चौरानवे करोड़ के आसपास। पिछले साल कंपनी लॉस में थी सात सौ आठ करोड़ के लॉस में, जबकि अभी देखें तो कंपनी का प्रॉफिट पंद्रह सौ चालीस करोड़ के आसपास आपको देखने को। मैं आपको बता दूं कंपनी की जो प्रॉफिट आपको देखने को मिले साल दर साल कंपनी घाटे से मुनाफे में आती हुई आपको देखने को मिले, जबकि क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो क्वार्टर क्वार्टर भी कंपनी का जो प्रॉफिट है उसके अंदर एक अच्छी खासी तेजी आपको देखने को। वहाँ पर देखें तो अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं बीस परसेंट के आसपास का जंप आपको देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का प्रॉफिट जो है वो बेहतरीन तरीके से आपको बढ़ते हुए देखने को मिले। मैं आपको बता दूँ कंपनी ने शो कितना किया है, पंद्रह सौ चालीस करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने शो किया है, जबकि मार्केट के जो एक्सपेक्टेशन थी कंपनी के प्रॉफिट को लेकर वो थी मात्र बारह सौ संतानवे करोड़ के आसपास। तो आप समझ लीजिए कंपनी का जो प्रॉफिट है वो मार्केट की जो उम्मीद थी उससे बीस परसेंट के आसपास ज़्यादा आपको देखने को मिला है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है, सरप्राइज है यहाँ पे। चलिए कंपनी का ईपीएस क्या है वो देखते हैं। पिछले क्वार्टर में चार रुपये इक्यासी पैसे का ईपीएस था, पिछले साल माइनस का दो रुपये तिरसठ पैसे, अभी देखें तो पाँच रुपये बहत्तर पैसे के आसपास आपको देखने को मिला। तो ओवरऑल अगर नंबर को मैं समराइज करूँ तो नंबर वैसे अगर देखें तो टेक्निकली देखें तो कंपनी का नंबर बहुत शानदार है। कंपनी का रेवेन्यू और क्वार्टर क्वार्टर साल दर साल दोनों बढ़ा है और कंपनी का प्रॉफिट भी साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर दोनों बढ़ा है। ऊपर से कंपनी को अगर मार्केट के एक्सपेक्टेशन के हिसाब से कंपनी के नंबर को देखते हैं तो वहाँ भी देखें तो कंपनी का जो प्रॉफिट आपको देखने को मिला है वो प्रॉफिट मतलब मार्केट की उम्मीद से कई ज़्यादा बेहतर आपको देखने को मिला है। जबकि रेवेन्यू भी देखें तो मार्केट की जो उम्मीद थी उसके आसपास ही आपको देखने को मिले। तो चलिए बस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।